दोस्तो एक बार फिर से स्वागते आपका मेरे स्यूटिप चैनल में नए लोगों को वेस्टिज का प्लान केसे बताएं उसके लिए ये वीडियो उनको सेर कर सकते हैं गुड मॉनिंग दोस्तो आज हम बात करेंगे कि अप केसे दुकान बदल कर पेसे कमा सकते हैं हम किसी ना किसी दुकान से अपनी जरुवत का समान हर महीने लेते हैं जैसे कि साबन, पेस्ट, हैर ओल, कुकिंग, ओल आदी तो एक्जामपल के तोर पर एक साबन को लेते हैं वो हम तक किसे पहुँचता है पहले वो साबन एक कमपनी में बनता है फिर CFN एजेंट के पास जाता है फिर डिस्ट्यूबिटर के पास जाता है फिर होल्टेलर के पास जाता है फिर रेटेलर मतलब की एक दुकानदार के पास जाता है और उसके बाद आखरी में हमार तक आता है और हमें इस प्रोड़क की जानकारी टीवी और न्यूस्पेपर से मिलती है तो जो प्रोड़क्ट कंपनी ने 40 उका बनाया था वो हमारे तक 55-500 रुपे का हो जाता है और यह जो 60% है यह बीच के एजेंट को चला जाता है तो इससे हमें कोई फाइदा नहीं होता है और यह हमारे घरेलू समाने पेसे में एक कॉंसेप्ट आया जिसे डाइरेक्ट सेलिंग कहते है इसका मतलब यह है कि जो कमपनी है उसको डाइरेक्ट कस्टमर से जोड़ दिया गया तो यहाँ पर जो कमपनी है 40 रुपे का सावन बनाया वो कस्टमर को लगबख 100 रुपे का मिला और यह जो बचा हुआ 60% पेसा है यह कमपनी ने कस्टमर को वापिस बोनस के रूप में कमिसन के रूप में दे दिया तो यह बोनस पाने के लिए कस्टमर को दो काम करने थे पहला उन प्रोड़क्ट का उप्योग करना था और दूसरा कमपनी और प्रोड़क्ट को प्रोड़क्ट को प्रोड़क्ट करना था मतलब की लोगों को बताना था जैसे कि हमने बताया हर महीने हम 1000 से लेके 1500 रुपे का समान खरिदते हैं जैसे कि सोप, टुट पेस्ट, सैंपू, फैस क्रीम, टी, कॉफी, डिटर्जंट इससे जुणने से आपको कही तरह के फायदा होंगे पहला, इसमें जुणना फ्री है यानि कि कोई भी जोइनिंग का पेसा नहीं लगेगा दूसरा, ये लाइट टाइम फ्री है और इसमें कोई भी रिनेवल नहीं होता तीसरा, इसमें कोई मंतली टारगेट्स नहीं होते और चोथा, इसमें आपको उसी का पेसा देना है जो सामान आपको लेना है मतलब कि जो सामान आप वेस्टिज से खरीड हुए उसी सामान का आपको पेसा देना है वेस्टिज कमपनी 2004 में मैनेजिंग डायेक्टर गोतम बाली जी और उनके दो पार्टनर कनवरबिर सिंग जी और दीपक सुच जी के साथ खोली थी ये कमपनी इंडिया में टोप 5 कमपनी में आती है और वल्ड में टोप 30 कमपनी में आती है और ये इंडिया की एकमात रेसी कंपनी है जो वल्ड में 33 खासिल के आए इसके साथ Westridge के पास Health Care, Personal Care, Costumatic Products है इसके साथ Westridge के पास Dero ऐसी केटेगरी है जहाँ पर आपको Good Morning to Good Night के सारे प्रोडक्स मिल जाएंगे और Westridge से जो प्रोडक्स है वो GMP Certified है मतलब की Good Manufacturing Practice ये एक ISO 9001-2008 Certified Company है जिसका उद्देश से की कस्टमर को World Class Service प्रोडक्स करवाना तो दोस्तो Westridge के साथ जूणने पर आपको 9 तरह की इंकम मिल सकती है पहली है Saving on Consurrection 10-20% सेकेंड है Accumulative Performance Bonus तिके वो होगी 5-16% थर्ड है Team Building Bonus वो मिलेगी आपको 3% उसी प्रकार से Director Bonus जो आपके आपको मिलेगा 15% इसके बाद जो अगली इंकम है वो है Leadership Overriding Bonus ये Westridge से सबसे बड़ी और महान इंकम है ठीके इसके बाद जो अगली इंकम है वो है Travel Fund 3% इसके बाद अगली इंकम है Car Fund 5% इसके बाद आपको इस प्रकार से House Fund मिलेगा जो इंकम होगी 3% और आखरी में है Light Club Bonus जिसकी इंकम होगी आपको 2% तो इस प्रकार से आपको Westridge और अलग तरीके से पेसा देता है तो पेहली इंकम, Saving on Conception है उसके बादे में बात करते हैं तो मान लिजे, कमपनी ने अगर कोई प्रोडक्ट बनाया है जिसकी प्राइज है 120 रुपए तो वो आपको 100 रुपए मिलेगी मतलब कि आपको डाइडेक्ट 20% का डिसकाउंट मिलेगा यानि कि आपकी 20 रुपए की बच्चत होई तो अगर एक एक एक्जामपल से समझे कि अगर आपने 10,000 रुपए का समान खरीदा तो आपकी 12,000 रुपए की बच्चत होगी मतलब कि आपको 200 रुपए का डिसकाउंट मिलेगा अगर इस दुकान के बारे में आप लोगों को रिकमेंट करते हैं तो आपको 10-20% का मुनाफ़ हो चकता है इसके बाद वेस्टीज चीज तो दूसरी इंकम है वो है एक्टिमिलेटिव पर्फरमेंस बॉनस जो कि मिलेगा आपको 5-16% अगर आप वेस्टीज में 30 का को ब्रॉडऻक हो फ्रॉड़क थे एक पीवी मिलेगा 20 का सामान खरीक्रत यह तो नहीं पर आपको एक और चीज समान खरी के वेलियो होती है वह अठारा बिसनेस यह होता है और इसका calculation कैसे होता ही उसके लिए हमारे इस चैनल पर वीडियो है वो जरूर देखेगा तो यहां पर आपको समझ में आगी बात अब देख लिजे क्या आप कितना PV करते हो तो आपकी level बढ़ती है मतलब लगब 5,000 PV करते हो तब आपकी जो लेवल होगी वह होगी 12% मतलब कि आप असिस्टेंट डारेक्टर बन जाओगे और उसी प्रकार से अगर आप 5500 पीवी कर लेते हो तो यहां पर आपकी जो लेवल होगी वह होगी 16% तो इस प्रकार से आप पीवी करते हो तो आपकी लेवल बढ़ती रहती है देखें इन्हां पर आपको एक और चीज समझेगी जरू थे अगर आपको 8% जाना है तो कम से कम आपको 600 पीवी करना होता है पर वेस्टिज हमें यहां ओफर देती है कि कि किसी सिंगल मंथ पे अगर आपको 282 पीवी करना है ठीक है तो 600 पीवी न बनने के लिए आपको चाहिए 5500 पीवी ठीक है बट यहां पर वेस्टिज आपको फिर ओफर देती है कि कि सिंगल मंत में सिंगल मंत की बात कर रहो हूं जिस महीन आप जोइन करोगे उसी महीने में अगर आप 4500 पीवी कर लेते हूं तो यहां पर आपको 1000 पीवी कम करना है उसकी बावजूद भी आप यहां पर फास्ट स्टार्ट ब्रॉंज डिरेक्टर बन जाओगे तो इस परकार से आपको एक्विल्टी पर्फॉमेंस मिलता है वेस्टिज में और जैसा कि हमने बता है कि इस इंकम के बारे में हमने आप अलरड़ी एक वीडियो में जानकर दे डिरेक्टर को और अगली इंकम है बिजनेस बिल्डिंग बोनस ये इंकम पॉन्च सिस्टम के अकोडिंग 14 परसंट डिस्टुबिट की जाती है सारे कौलिफाइट सिल्वर डिरेक्टर और अबाव लेवल वालों को तो आए दोस्तों हम जानते हैं कि वेस्टिज में प्रम डाउनलान में कोई ब्रोंस डायक्टर बन जाता है तब आप बन जाओगे शिल्वर डायक्टर इस इस शिल्वर डायक्टर लेवल पर आपकी इंकम 15,000 से 35,000 रुपए आने लगती है जब आपकी डाउनलान में 2 कौलिफाइट ब्रोंज डायक्टर होगे तब आप बन से लेकर पिचोतर हजार उपए महिना आने लगता है तो ऐसे वेस्टिज में प्रोमोशन होते हैं तो यहाँ पर आपके नीचे जित्ते ज़्यादा डारेक्टर बनते जाएंगे आपकी इंकम बढ़ती जाएगी इसके बाद अगली इंकम है ट्रेवल फंड पॉंड सिस्टम क है लोबी जो कि है 16 परसेंट यह इंकम सारे सिल्वर डायेक्टर और अबाव लेवल वालों को मिलती है तो इस इंकम को पाने का जो क्राइटेरिया है वो यह है कि आपके नीचे क्वालिफाइड ब्रोंज डायेक्टर होना चाहिए और उसके ग्रूप पीवी से लगबख 5625 पीवी का ग्रूप पीवी आना चाहिए तब आप एलिजिबल हो जाओगे एलोबी के लिए और वेस्टीज में एलोबी सबसे बड़ी इंकम है इसके बाद अगली इंकम है कार फंड कंपनी आपको 5% कार खरिदने के लिए पेशा देती है पॉन्ट सिस्टम के अकोडिंग म इसके बाद जो अगली इंकम है वो है हाउस पंड 3% कंपनी आपको घर खरिदने के लिए पेशा देती है कंपनी के मंतली टर्न और का 3% डिस्ट्रिबिट किया जाता है क्राउन डायेक्टर और अबाव लेवल वालों को और ये इंकम हर महीने एक लाग रूपे से जादा न UCD, DCD और DUCD होते हैं और ये इंकम हर महीने 20 लाग रूपे से ज़्यादा नहीं दी जाती और दोस्तों वेश्टिच का जो बिजनेस प्लान है वो एक्क्यूमिलेटिव वे मतलब कि जूरते करम का है यानि कि आपका जो बिजनेस है वो कभी जीरो नहीं होगा और यहाँ पर और सारे लोगों न मिला कर 5000 का बिजनेस वोल्यूम दिया तो टोटल आपकी जो बिजनेस वेल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी 5000 यानि कि आपके नीचे के जो लोग थे उनके भी बिजनेस वोल्यू आपके साथ जुड़े हैं दूसरे महीने आपने फिर 1000 रूपे का सामान तो आपकी जो बिजनेस वेल्यू है वो 6-2 से लेकर 1204 हो गई क्योंकि पिछले महीने का जो बिजनेस वेल्यू था वो भी यहापर एड हो गया और इस महीने भी आपके जो ग्रूप है आपके जो डाउनलाइन है उन्होंने 5000 बीवी किया इस महीने टोटल बिजनेस और तीसरे महीने किसी काराण वस आपने कोई भी बिजनेस नहीं किया तो नहापर आपका जो business value है वो zero नहीं होगा वो पिछले महीने जितना था उतना ही रहेगा तो यह नहापर हमें फाइदा होता है इससे आपकी जो level है वो कभी zero नहीं होती है और यहाँ पर आपके गुरूप ने 5000 बीवी किया तो ये पिछले महिने के बीवी में जूड़कर 15,000 हो जाएगा चोते महिने आप वापत आए और 1000 रूपे का बिजनस किया तो 1204 से बढ़कर 1806 हो जाएगा और आपके गुरूप वाले ने इस महिने भी 5000 बीवी का बिजनस दिया वो 15,000 से बढ़कर 20,000 हो जाएगा तो इन 4 महिनों में मिला कर आपने 1806 का बिजनस वोल्यूम दिया पर यहाँ पर आपका जो टोटल बिजनस वोल्यूम हुआ वो हुआ 20,000 मतलब कि आपके साथ आपके डाउनलाइन ने जितना बिजनस वोल्यूम किया है वो भी आपके बिजनस में जोड़ेगा और आपकी जो इंकम होगी वो 20,000 के इसाब जोगी इसलिए वेस्टीज में हर दम प्रमोशन होता है कभी डिमोशन नहीं होता इसलिए वेस्टीज में आसानी से कोई भी इंसान बड़ा पेसा कमा सकता है मतलब कि हर रोज आप एक एक स्टीडी उपर चरते रहते हो और एक समाई बात ऐसा आता है कि आप डियू स्टीडी बन जाते हो ज़्यादा जानकारी के लिए आप उस इंसान से कॉंटेक्ट करिए जिस इंसान ने आपको ये वीडियो सेयर करिए वो इंसान आपको वेस्टीज का प्लान बताएगा और आपकी मदद करेगा काम्याब होने के लिए अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप नए लोगों को सेयर कर सकते हैं क्योंकि सोडर सिंपल में प्लान बताया है